All good audio video clear आ रहा है? कोई प्रॉब्लम नहीं है?
No sir.
ठीक है, देखो सीआरपीसी का सेशन है, मैं पहले ही बता रहा हूँ, थोड़ा सा हैवी होने वाला है बट वर्थ होगा बच्चे। वर्थ होगा क्योंकि जो सेक्शंस हम पढ़ेंगे, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे अभी जो चल रहा है आजकल हमारे सीआरपीसी क्लासेस में, वो आप सभी को पता है कि बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शंस को हम कवर कर रहे हैं, क्योंकि हम इन्वेस्टिगेशन का प्रोसेस समझने की कोशिश कर रहे हैं। बच्चे, हमारे पूरे सीआरपीसी में सबसे इलेबोरेटेड जो आ, कोई कॉन्सेप्ट अगर प्रोवाइड किया गया है तो वो इन्वेस्टिगेशन का ही है। अरेस्ट का हमने पढ़ा था, हाँ अरेस्ट का भी काफ़ी इलेबोरेटेड है, पर उतना नहीं है जितना इन्वेस्टिगेशन है। अब इन्वेस्टिगेशन की जो बातें हैं, जो रिक्वायरमेंट्स हैं, उनको देखो समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ में आपको सब आएगा। बट जब भी, जैसे मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, जब भी कोई भी टॉपिक, कोई भी कॉन्सेप्ट जब बहुत ज़्यादा बड़ा होता है ना, तो उसमें मेजर चैलेंज होता है उसको स्ट्रक्चराइज करने का। एक प्रॉपर स्ट्रक्चर जब तक आप नहीं अपना क्रिएट करोगे नोट्स के अंदर, अपने दिमाग के अंदर, तो इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन हो जाती है ना किसी भी चीज़ के बारे में कि उसको रिकलेक्ट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। जैसे आप लोग सभी एक शिकायत है, जब भी आंसर राइटिंग के बारे में मैं अपने बच्चों से डिस्कस करता हूँ तो एक प्रॉब्लम सब बच्चे फेस करते हैं, वो ये होता है कि कोई क्वेश्चन अगर पूछा गया, फॉर एग्जाम्पल अगर आपसे इन्वेस्टिगेशन का क्वेश्चन पूछा जाए, तो आपको उस आंसर के अंदर क्या-क्या लिखना है, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन के ऊपर तो आपको बहुत चीजें पता है, आपने इतने सारे सेक्शंस पढ़े हैं, इतने सारे केसेस पढ़े हैं, तो अपने जो आंसर को हम टारगेटेड कैसे बनाएँ, पॉइंटी कैसे बनाएँ। जब हमारे पास किसी कॉन्सेप्ट के पास बारे में इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा है तो हम उसको कैसे, मतलब एक स्मूथनेस तरीके से कैसे प्रेजेंट करें कि पढ़ने वाले को भी मजा आए और हमको लिखने में भी मजा आए। ऐसा ना लगे कि खिचड़ी हो गया, जो याद आता गया वो लिखते चले गए। ऐसा ही करते हैं ज्यादातर बच्चे। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम एक स्ट्रक्चर क्रिएट करते चलें दिमाग में, और वो स्ट्रक्चर बच्चे कहीं से क्रिएट नहीं होता, आपके ये स्टैट्यूट के कंटेंट के बेस से ही होता है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। फटाफट से खोलो आप अपना स्टैट्यूट, कंटेंट का पेज खोलो, चैप्टर नंबर 12 खोलो, आ जाओ फटाफट से। देखो अभी तक का जो हमारा सफर है वो चैप्टर 12 की बात करें, इन्वेस्टिगेशन की बात करें, तो सेक्शन 154 से शुरू होके 165 तक कवर हो चुका है, जिसके अंदर जो इनिशिएशन का प्रोसेस है, इन्वेस्टिगेशन की जो शुरुआती दौर है, वो हमने समझ लिया है कि इन्वेस्टिगेशन कैसे इनिशिएट होती है, क्या ग्राउंड्स हैं, what is the difference cognizable non cognizable होने में, और थोड़ा बहुत हमने विटनेसेस के एग्जामिनेशंस के बारे में, पुलिस ऑफिसर्स की पावर के बारे में, इनफैक्ट मजिस्ट्रेट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में जब हमने वो कन्फेशन वाला पॉइंट पढ़ा था, वो सारी चीजें कवर कर ली है। मतलब काफी रिलेवेंट पार्ट जो इन्वेस्टिगेशन का जुड़ा हुआ है, इन्वेस्टिगेशन से जुड़ा हुआ है, वो हमारा कवर हो गया है। पर अब जो सेगमेंट्स बचे हैं वो उस इन्वेस्टिगेशन के प्रोसेस के लास्ट के सेगमेंट्स हैं। लास्ट के सेगमेंट्स मतलब अब इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई, इन्वेस्टिगेशन चल रही है, अब हम इन्वेस्टिगेशन के कंक्लूजन की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अब जैसे हमारी जो आज के ये दोनों सेशंस होने वाले हैं, हम सेक्शन 166 से शुरुआत करेंगे बच्चे। चलो 166 इज ओके, ओके, 166 ए और बी ये भी ठीक है, हो जाएगा, इतना कुछ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। पर जो सेक्शन 167 हो गया, 168 हो गया, 169 हो गया, 171, 72, 73 हो गए, ये कुछ सेक्शंस हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्यों? ये सारे सेक्शंस आपको वो कंक्लूजन की तरफ ले जाएँगे, और वो कंक्लूजन कहाँ पे होगा आप सभी को पता है, 173 पे जाके होगा, जब पुलिस रिपोर्ट फाइल की जाएगी। तो ये सारी चर्चा हम आज करने वाले हैं। तो कैसे समझोगे, कैसे रखोगे अपने दिमाग में इतनी सारी इंफॉर्मेशन को रिटेन कैसे करोगे? ये जो पूरा इन्वेस्टिगेशन का चैप्टर है इसको डिवाइड कर लो दो ब्रॉड पार्ट्स में। पहला पार्ट जो इन्वेस्टिगेशन की शुरुआती दौर और इन्वेस्टिगेशन के चलते समय काम आता है हमारे, और एक आखिरी पार्ट जो हमारे इन्वेस्टिगेशन के कंक्लूजन की तरफ इशारा करता है। तो आज की जो क्लास है प्राइमरीली कंक्लूजन की तरफ हमको लेके जाएगी कि इन्वेस्टिगेशन की जो प्रतिक्रिया है जब वो कंक्लूड होने की तरफ बढ़ रही होती है तो क्या-क्या प्रोसीजर रहता है, ठीक है। तो उसको समझने की कोशिश करेंगे। उसी तरीके से आप अपने दिमाग में भी, अ, हैबिट बनाओ कि उसी तरीके से उसको रिसेप्ट करो, जिससे क्या होगा, कल को आंसर लिखोगे तो आप टारगेटेड आंसर लिख पाओगे कि मेरे को एक पॉइंट मैंने इनिशिएशन के बारे में बता दिया, फिर मैंने कंक्लूजन किया। तो एक, एक, एक स्ट्रक्चर होना चाहिए आंसर में, ऐसा नहीं कि जो याद आता जा रहा है और बस लिखते जा रहे हैं। इतना तो पॉसिबल होगा नहीं कि आप एक सौ चौवन से लेके एक सौ छिहत्तर तक सारे सेक्शन लिख दो, आप हेडिंग भी नहीं लिख पाओगे सबकी, है ना। तो आपको एक स्ट्रक्चर, प्रॉपर स्ट्रक्चर होना दिमाग में बड़ा जरूरी है। अब आ जाओ बच्चे आज की क्लास पे। जैसा कि मैंने बोला बच्चे, हम शुरुआत करेंगे सेक्शन 166 से। आज मैं इस बात का खासा ध्यान रखूँगा कि जब मैं आपको सेक्शन पढ़ाऊँगा तो उनकी रिलेटिव इंपॉर्टेंस बताता रहूँगा, क्योंकि अब वो टाइम आ गया कि हम, अ, सेक्शंस के बीच में हमको डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा, हमको पिक एंड चूज करना पड़ेगा। पढ़ेंगे हम सारे, बट हमको किसको कितना महत्व देना है ये हमको करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन हो रही है एक ही टॉपिक की वजह से, ठीक है, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन बहुत इलेबोरेटेड टॉपिक है। तो मैं आपको बताता चलूँगा साथ के साथ, ठीक है। उसी हिसाब से जब भी मैं बोलूं इंपॉर्टेंट है, अपने नोट्स में कोई ना कोई मार्क, कोई ना कोई इशारा या आईएमपी जो भी आप लिखते हो आप जरूर करना, जिससे क्या हो कल को आपके पास अगर बहुत ज्यादा समय नहीं है और आप एग्जाम देने जा रहे हो तो कम से कम उन पॉइंटर्स को तो देख के ही जाएँ, ठीक है।
क्या हम सभी लोग तैयार हैं बच्चे? आप लोग रेडी हो? सबके पास नोट्स पेन वगैरह सब कुछ तैयार है?
Yes, sir.
ठीक है, शुरू करते हैं बच्चे। जो सबसे पहला सेक्शन जो हम आज पढ़ेंगे वो इंपॉर्टेंस में थोड़ा सा लोअर है। लोअर इन द सेंस कुछ बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, पर हाँ ये कहानी का एक पार्ट है तो उसको समझना जरूरी है। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो हमारा ऑफिसर है, जो पुलिस स्टेशन का इंचार्ज है, वो रिक्वायर कर रहा है दूसरे को कि वो सर्च वारंट इशू करे। अब मुझे लग रहा है कि इतनी तो मैच्योरिटी आप सभी लोगों में आ गई होगी जब आप ऐसे शब्द देखते होगे जैसे सर्च वारंट या फिर वारंट या फिर समन, तो आपके दिमाग में तुरंत उनका मीनिंग हिट करने लगा होगा। मेरी ऐसी उम्मीद है, क्योंकि हमने ये कॉन्सेप्ट्स को कई बार रिपीटेडली समझा है। तो कॉन्टेक्स्ट क्या है? कॉन्टेक्स्ट है सर्च वारंट का। किसका है बच्चे? सर्च वारंट का। और हो क्या रहा है कि जो ऑफिसर है इंचार्ज वो किसी दूसरे को बोल रहा है, ठीक है। तो ये कॉन्टेक्स्ट में समझना है सेक्शन को। और क्या बोला जा रहा है देखो, एक जो ऑफिसर इंचार्ज होता है पुलिस स्टेशन का, मतलब जो थाना इंचार्ज होता है, या फिर कोई भी पुलिस ऑफिसर जिसकी रैंक, अब आप इसकी भी आपको आदत हो गई होगी, यही क्राइटेरिया बताया गया है। जब भी कोई इंपॉर्टेंट चीज होती है यही क्राइटेरिया रखा गया है कि कोई भी पुलिस ऑफिसर होना चाहिए, बस वो सब इंस्पेक्टर से नीचा नहीं होना चाहिए। यूनिवर्सल है, छाप लो दिमाग में, ठीक है। तो कोई भी ऑफिसर इंचार्ज या कोई भी पुलिस ऑफिसर जिसकी रैंक सब इंस्पेक्टर से नीचे नहीं होनी चाहिए, जो इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, मतलब जो आईओ है, वो रिक्वायर कर सकता है। क्या रिक्वायर कर सकता है? किसी दूसरे थाने के इंचार्ज को, किसी दूसरे थाने के इंचार्ज को क्या रिक्वायर करेगा? और वो जो दूसरा थाना है जिसको वो रिक्वेस्ट कर रहा है वो उसके खुद के डिस्ट्रिक्ट में हो सकता है या किसी और के डिस्ट्रिक्ट में हो सकता है, पर है किस बारे में कि वो सर्च करे किसी भी जगह पर, पर वो स्थिति ऐसी होनी चाहिए जहाँ पे वो ऐसा रिक्वायर कर रहा है, ऐसी रिक्वेस्ट कर रहा है कि जहाँ पर उसके पास ग्राउंड्स हों उस सर्च को कंडक्ट करने के, अगर वो जगह उसके खुद के स्टेशंस के लिमिट के अंदर होती। मतलब सबसे पहले स्थिति ये है कि एक थाना इंचार्ज या एक पुलिस ऑफिसर दूसरे थाने के इंचार्ज को रिक्वेस्ट कर रहा है कि वो किसी जगह को सर्च करे, और क्राइटेरिया क्या रखा है, कैसे डिटरमाइन करेंगे कि ऐसी रिक्वेस्ट की जा सकती है या नहीं। ये जो बंदा रिक्वेस्ट कर रहा है उसके पास पावर होनी चाहिए उन सारी सर्कमस्टांसेस को देखते हुए कि वो ऐसी जगह को सर्च कर पाता अगर वो जगह उसके थाने के अंदर रही होती तो। अगर वो जगह उसके थाने के अंदर रही होती और वो उसको सर्च कर पाता, तो अगर वो जगह उसके थाने के अंदर नहीं है, किसी और के थाने के अंदर है, तो वो उसको रिक्वेस्ट कर सकता है उस जगह को सर्च करने के लिए। This is the basic and simple बात जो हमको याद रखनी है, जहाँ तक बात इस पहले सबसेक्शन की है। पर जो सबसेक्शन 2 है वो उस बंदे की ज़िम्मेदारी बताएगा जिसको रिक्वेस्ट की गई है। बोला जा रहा है कि ये जो ऑफिसर है जिसको रिक्वेस्ट की जा रही है, जिसको रिक्वायर किया जा रहा है, ये उसकी ये ज़िम्मेदारी होगी कि वो रिक्वेस्ट के अनुसार आगे बढ़ेगा, चीजों को आगे लेके जाएगा और उस रिक्वेस्ट के अनुसार सर्च कंडक्ट कराने की कोशिश करेगा। ठीक है, तो रिक्वेस्ट आपके पास आई है तो आप उसके अनुसार सर्च करेंगे। अगर आप सेटिस्फाइड हो कि वो जो पुलिस, पुलिस ऑफिसर है जिसने रिक्वेस्ट करी है वो पावर रखता है सर्च करने की ऐसी जगह को अगर उसकी जुडिक्शन में रही होती। जो हमारा सबसेक्शन 3 है वो बात करता है रीजन टू बिलीव की। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये वैसे एक इसका कंपोनेंट हमने पढ़ा है पहले। अगर ऐसा रीजन टू बिलीव है कि ये जो पूरी प्रक्रिया हो रही है जिसमें एक पुलिस वाला दूसरे थाने इंचार्ज से रिक्वेस्ट कर रहा है कि भाई आप मेरे बिहाफ पे सर्च कर लो, अगर इस पूरी प्रतिक्रिया में डिले हो जाएगी, देरी हो जाएगी बहुत ज्यादा, जिसकी वजह से क्या हो सकता है जो पूरा पर्पस है सर्च करने का, जिस चीज को हम ढूंढ रहे हैं वो छुपा ली जाएगी या वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी, अगर ये पूरा ही गड़बड़ हो जाएगी उसकी वजह से, तो ये बिल्कुल कानूनी होगा उस पुलिस ऑफिसर के लिए, उस थाना इंचार्ज के लिए कि वो उस जगह को खुद से जाके सर्च कर ले, भले ही वो जगह उस दूसरे थाना की लिमिट्स के अंदर है। ठीक है, तो कहने का मतलब है वैसे नॉर्मल प्रोसीजर तो यही है कि अगर कोई जगह किसी और थाने के जुडिक्शन के अंदर पड़ रही है तो उस थाने के इंचार्ज को आप रिक्वेस्ट करो। पर अगर लग रहा है कि इस पूरी प्रोसेस को पूरा करने में बहुत ज्यादा समय निकल जाएगा, वो जो चीज है वो छुपा ली जाएगी, वो जो पूरा पर्पस है सर्च करने का वही खत्म हो जाएगा, तो आप खुद से भी जाके एक्शन ले सकते हो और उस चीज को सर्च कर सकते हो। बस आपकी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर आप खुद से जाके सर्च कर रहे हो सबसेक्शन 3 के अंदर, तो उस थाने का जो इंचार्ज है जिसके जुडिक्शन के अंदर आप सर्च कर रहे हो उसको आपको नोटिस देना पड़ेगा, उसको आपको इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि भाई हम आपकी जुडिक्शन के अंदर सर्च कंडक्ट कर रहे हैं। ठीक है, और साथ ही साथ जो मजिस्ट्रेट साहब हैं जिनका जुडिक्शन बनता है उस केस के ऊपर, तो उन मजिस्ट्रेट साहब को भी वो इंफॉर्मेशन देता रहेगा, प्रोवाइड कराता रहेगा कि भाई वो क्या प्रतिक्रिया कर रहा है, क्या क्या सर्च कर रहे हैं, हर चीज की वो कॉपीज उसको प्रोवाइड करेगा। तो आप देख रहे हो सर्च करने की पावर तो दी है, अगर डिले की सिचुएशन है तो आप जाके सर्च कर तो सकते हो, पर रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है इन्फॉर्म करने की। एक किस किस को इन्फॉर्म करना है, थाना इंचार्ज को इन्फॉर्म करना है जिसके जुरिडिक्शन के अंदर आप सर्च कर रहे हो, और साथ साथ जो आपका मजिस्ट्रेट है जिसकी जुरिस्डिक्शन है उस केस के ऊपर जिसके बारे में आप सर्च कंडक्ट कर रहे हो, उसको भी अप टू डेट रखना है, उसको भी सारे डॉक्यूमेंट्स की कॉपीज भेजते रहना, जिससे वो भी अपने टोस पे रहे, सोता ना रहे मजिस्ट्रेट। ठीक है। फिर सबसेक्शन 5 के अंदर बात होती है उस व्यक्ति की जिसकी जगह को सर्च किया जा रहा है। तो वो जो जगह, वो कोई भी व्यक्ति जो उस जगह में रहता है या उस जगह का मालिक है जिसकी सर्च हो रही है, उसको फ्री ऑफ कॉस्ट कॉपी दी जाएगी उन सारे रिकॉर्ड्स की जो मजिस्ट्रेट के पास पहुँचे हैं। ठीक है, अगर ये जो व्यक्ति है जिसकी प्लेस सर्च हो रही है, अगर वो रिक्वेस्ट करता है तो वो जो सारे डॉक्यूमेंट्स मजिस्ट्रेट साहब को भेजे गए थे जो इस सर्च से जुड़े हुए थे, जिसको हमने अभी पढ़ा सबसेक्शन 4 के अंदर, वो सारे डॉक्यूमेंट्स ऐसे व्यक्ति को प्रोवाइड करा दिए जाएँगे, जिससे उसे भी पता रहे कि हो क्या रहा है भाई, उसकी प्रॉपर्टी में क्यों सर्च हो रही है। तो हमने क्या सीखा, बड़ा सिंपल सा सेक्शन है। सेक्शन 166 के अंदर अगर किसी जगह की सर्च करनी है किसी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को, किसी थाना इंचार्ज को, और वो जो जगह है जिसका सर्च होना है वो किसी दूसरे थाने के जुरिडिक्शन के अंदर है, तो नॉर्मल प्रोसीजर ये है कि उस दूसरे थाने के इंचार्ज को हम रिक्वेस्ट करेंगे और वो हमारी रिक्वेस्ट के अनुसार सर्च भी कंडक्ट करेगा। बट अगर ऐसा लग रहा है कि इस पूरे प्रोसेस को पूरा करने में बहुत ज्यादा डिले हो जाएगी, पर्पस ही खत्म हो जाएगा, तो वो जो पुलिस ऑफिसर है वो खुद से जाके भी सर्च कर सकता है। बस उसको उस थाना इंचार्ज को इन्फॉर्म करना पड़ेगा और मजिस्ट्रेट के साथ पास सारे डॉक्यूमेंट्स की कॉपीज पहुंचानी पड़ेंगी जो भी उसने प्रतिक्रिया की है। और वो जो ओनर है, ऑक्यूपायर है, इसकी जगह सर्च हो रही है, अगर वो अप्लाई करता है, रिक्वेस्ट करता है, तो उसको वो सारे डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए जाएँगे जो नियरेस्ट मजिस्ट्रेट के पास भेजे गए थे, मतलब जिसका केस था उसके पास भेजे गए थे। क्या हम सभी लोग समझ पाए? 166 क्लियर है बच्चे? समझ में आ गया सभी लोगों को? यस बोल देंगे बच्चे फटाफट से,
यस।
ठीक है। फिर बच्चे आता है सेक्शन 166 और 166 बी। ये दोनों ही सेक्शंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पढ़ाऊँगा आपको, समझिएगा, पर बहुत ज्यादा प्रायोरिटी पे मत रखिएगा। अगर मैं 10 में से रेटिंग दूँ तो 10 में से इसको पुट इट समवेयर अराउंड 4 और 5 की इंपॉर्टेंस पे, ठीक है। देखो सेक्शन 166 ए, सेक्शन 168 6 ए बात करता है लेटर ऑफ रिक्वेस्ट की। ये लेटर ऑफ रिक्वेस्ट किसको जा रहा है? कॉम्पिटेंट अथॉरिटी को। किस लिए जा रहा है? इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। कहां पे इन्वेस्टिगेशन होनी है? एक ऐसे देश में या फिर एक ऐसी जगह पर जो भारत से बाहर है, ठीक है। अब आप देख रहे हो हम लोग टाइटल से ही सब कुछ कर पा रहे हैं, ये हैबिट आपको डेवलप करनी है, ठीक है। तो क्या हो रहा है? लेटर ऑफ रिक्वेस्ट भेजा जा रहा है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए किसी ऐसे देश में या ऐसी जगह पर जो भारत से बाहर है। तो इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव है 166 ए का। और क्या बोला जा रहा है कि जो भी बातें हमने कोर्ट में, कोर्ट के अंदर पढ़ी उनके बावजूद अगर इन्वेस्टिगेशन के दौरान।
कोई भी एप्लीकेशन फ़ाइल की जाती है इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के द्वारा या किसी भी ऐसे ऑफिसर के द्वारा जो इस इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर से सुपीरियर है, मतलब उस इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर का सीनियर है, कि एविडेंस जो है इस केस के लिए जिसके बारे में इन्वेस्टिगेशन चल रही है उससे जुड़ा हुआ जो एविडेंस है वो किसी देश में या किसी जगह पर जो भारत से बाहर है वहाँ पे मिल सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में कोई भी क्रिमिनल कोर्ट एक लेटर ऑफ़ रिक्वेस्ट, देखो शब्दावली को देखो बच्चे, ऑर्डर नहीं है, लेटर ऑफ़ रिक्वेस्ट जारी करेगा किसी ऐसे कोर्ट को या ऐसी अथॉरिटी को जो उस कंट्री में होगी जहाँ पे वो एविडेंस पाया जा सकता है या उस जगह पे होगी जो कॉम्पिटेंसी रखती है ऐसी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करने की। ठीक है? और वो जो अथॉरिटी है वो किसी भी ऐसे व्यक्ति को जो हो सकता है फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस से अवगत है, जिसे जानकारी है फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस की उस केस की जिसके बारे में इंडिया में इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उससे सवाल जवाब कर सकता है, उसकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर सकता है, उसका एग्जामिनेशन कर सकता है, जिससे जो भी सच है वो सामने आ सके। और इतना ही नहीं, ये पर्सनल एग्जामिनेशन तो कर ही सकता है, बल्कि किसी ऐसे व्यक्ति से कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट या कोई भी ऐसी चीज जो लग रहा है कि उसके पोजेशन में है, उसको बोल सकता है कि वो सारा का सारे वो डॉक्यूमेंट, वो चीजें उस अथॉरिटी को लाके दे। और ये जो भी डॉक्यूमेंट या जो भी चीजें कलेक्ट की जाएँगी इस अथॉरिटी के साथ, उन सारी चीजों को वो जो कोर्ट है जिसने रिक्वेस्ट भेजी थी भारत से, उनको फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। क्या कर दिया जाएगा? उनको फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। तो आप देख रहे हो, कहानी की तरह समझे तो कितना आसान है। किसी भी केस के अंदर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, इन्वेस्टिगेशन के दौरान पता चलता है कि इस केस से जुड़ा हुआ कोई भी फैक्ट या सर्कमस्टांस किसी एक ऐसे व्यक्ति को पता है जो हमारे देश से बाहर है, या कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट या कोई भी चीज इस केस से जुड़ी हुई जो इंपॉर्टेंट हो सकती है सच पता लगाने के लिए, वो देश से बाहर है। तो हमारा क्रिमिनल कोर्ट के पास ये पावर है कि वो जहाँ पर भी वो व्यक्ति है या वो चीज है उसके बारे में लेटर ऑफ रिक्वेस्ट जारी करेगा विदेश में किसी ऐसे कोर्ट को या किसी भी ऐसी अथॉरिटी को जो पावर रखता होगा ऐसी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करने के लिए। और वो जो कोर्ट है, वो जो अथॉरिटी है, अगर वो व्यक्ति के बारे में है तो उस व्यक्ति को बुला सकती है, उसको एग्जामिन कर सकती है। अगर वो किसी चीज या डॉक्यूमेंट के बारे में है तो उस किसी व्यक्ति से उस डॉक्यूमेंट और चीज को मंगवा सकती है। और वो जो, जो भी एविडेंस रिकॉर्ड हुआ, चाहे वो स्टेटमेंट हो, चाहे वो डॉक्यूमेंट हो, चाहे वो कोई चीज हो, उन सारे एविडेंसेस को कलेक्ट करके वो वापस से फॉरवर्ड कर देगा किस कोर्ट को? उसी कोर्ट को जिसने वो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट जारी किया था, जिससे उसका इस्तेमाल किया जा सके इन्वेस्टिगेशन के अंदर। ठीक है, ये सिंपल सी कहानी है हमारे सबसेक्शन वन की। फिर सबसेक्शन टू क्या कहता है कि ये जो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट है इसको ट्रांसमिट करने का जो तरीका है, जो प्रोसीजर फॉलो होगा, वो प्रोसीजर हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगी। अब आपको सभी को पता है जब भी कोई इंटरनेशनल मामला होता है, मतलब एक ऐसी स्थिति होती है जब हम विदेश में किसी देश से, किसी विदेशी कोर्ट से या किसी विदेशी अथॉरिटी से डील कर रहे होते हैं, तो हमेशा rules and regulation central government बनाती है। तो कोर्ट के पास पावर तो है रिक्वेस्ट करने की, पर ये रिक्वेस्ट कैसे फॉर्मेट में होगी, किसको भेजी जानी है, कैसे भेजी जानी है, ये सारी प्रक्रिया हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है और उसी प्रक्रिया को फॉलो करके हमें सारा काम करना होता है। तीसरा सबसेक्शन कहता है कि कोई भी स्टेटमेंट जो रिकॉर्ड करी गई होगी या कोई भी डॉक्यूमेंट या जो भी चीज है प्राप्त करी है उस फॉरेन अथॉरिटी ने सबसेक्शन वन के अंदर, उसको एविडेंस माना जाएगा जो इन्वेस्टिगेशन के दौरान कलेक्ट हुआ है। मतलब ये जो भी प्रोसेस हुआ स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने का या डॉक्यूमेंट पाने का या चीज पाने का उस इंटरनेशनल अथॉरिटी के द्वारा या कोर्ट के द्वारा, वो माना जाएगा कि वो स्टेटमेंट, वो चीज या वो डॉक्यूमेंट एक इन्वेस्टिगेशन के दौरान प्राप्त हुई है। मतलब कल को जब पुलिस रिपोर्ट फाइल होगी तो उसमें, उसके अंदर वो माने जाएँगे कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान प्राप्त हुई चीजें हैं। क्यों ऐसा है? क्योंकि वो जो इंटरनेशनल अथॉरिटी है एज एन एजेंट एक्ट कर रही है इस इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर की या इस इन्वेस्टिगेशन की जो हमारे इंडिया के अंदर चल रही है। तो उसके एज अ विंग वो लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं और इन, आ, उनकी स्टेटमेंट्स को रिकॉर्ड कर रहे हैं, एविडेंसेस को कलेक्ट कर रहे हैं या फिर चीजों को कलेक्ट कर रहे हैं। तो it is a part of investigation. तभी तो हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन के अंदर पढ़ रहे हैं। तो जो भी चीजें कलेक्ट हुई हैं वो क्या मानी जाती हैं? ऐसी चीजें जो इन्वेस्टिगेशन के दौरान प्राप्त हुई हैं। ठीक है, तो हमारा सेक्शन 166 ए का क्या एजेंडा है? सेक्शन 166 के अंदर एक ऐसी स्थिति है जहाँ पर इन्वेस्टिगेशन चल रही है किसी भी चीज केस के अंदर और ऐसा प्रतीत हो रहा है कि कोई भी व्यक्ति जो जानता है, जानकारी रखता है इस केस के बारे में, या कोई भी डॉक्यूमेंट या कोई भी चीज कहीं विदेश में मौजूद है, तो ऐसी स्थिति में क्रिमिनल कोर्ट को ये पावर दी गई है कि वो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट जारी करके उस विदेशी अथॉरिटी या कोर्ट की सहायता लेके उस व्यक्ति की स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवा सकती है, उस डॉक्यूमेंट को या फिर उस चीज को फॉरवर्ड करवा सकती है भारत के अंदर। ठीक है, पहली बात। ये जो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट है उसको कैसे प्राप्त करना है, क्या प्रोसीजर है, कैसे भेजा जाएगा, वो सारी चीजें हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट डिटरमाइन करती है, उसके हिसाब से होता है। और जो भी ये प्रतिक्रिया होगी उस इंटरनेशनल अथॉरिटी के साथ, वो सब माना जाएगा कि वो इन्वेस्टिगेशन का ही पार्ट है। ठीक है, क्या हम सभी लोग क्लियर हैं बच्चे? 166 ए सबको समझ में आया है? यस बोलेंगे?
क्लियर है?
Yes sir.
अब देखो 166 बी, 166 बी बी बच्चे वही मॉडरेट इंपॉर्टेंस है इसकी, 4 से 5 पॉइंट दीजिएगा इसको। यहाँ पे बात हो रही है लेटर ऑफ रिक्वेस्ट की, पर यहाँ पे सिचुएशन उल्टी है। लेटर ऑफ रिक्वेस्ट प्राप्त हो रहा है किसी ऐसी कंट्री से या किसी ऐसी जगह से जो भारत से बाहर है, और वो कहाँ पे प्राप्त हो रहा है? ऐसे कोर्ट में, ऐसी अथॉरिटी में जो भारत में मौजूद है। तो बिल्कुल उल्टा, उल्टा कर दो अपने आप, 166 ए को उल्टा कर दो तो 166 बी बन जाएगा। कैसे? जैसे 166 ए के अंदर भारतीय कोर्ट सहायता मांग रहे थे विदेशी अथॉरिटी की, यहाँ पर विदेशी अथॉरिटी सहायता मांग रही है भारतीय कोर्ट की। देखो क्या बोला जा रहा है, अगर कोई भी लेटर ऑफ रिक्वेस्ट प्राप्त होती है किसी भी कोर्ट से, किसी भी अथॉरिटी से, जो ऐसे देश से आ रही है या ऐसी जगह से आ रही है जो भारत से बाहर है, ठीक है, जिसके पास कॉम्पिटेंसी है ऐसा लेटर ऑफ रिक्वेस्ट जारी करने की, तो ऐसी स्थिति में कोई भी व्यक्ति जिसके बारे में वो रिक्वेस्ट है या कोई भी डॉक्यूमेंट या चीज जिसके बारे में वो रिक्वेस्ट है, उस व्यक्ति का एग्जामिनेशन किया जाएगा या फिर उस डॉक्यूमेंट या उस चीज को प्राप्त किया जाएगा। ठीक है, वही करेंगे जो वो इंटरनेशनल अथॉरिटी कर रही थी, हम भी वो बिल्कुल वही काम करेंगे। और एक बार जब वो स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो गई, वो डॉक्यूमेंट या चीज प्राप्त हो गई, फिर उसको फॉरवर्ड कर देंगे। अच्छा सॉरी सॉरी, एक काम, इसका, इसके पीछे एक, एक, एक स्टेज और आएगा। सबसे पहले लेटर ऑफ रिक्वेस्ट प्राप्त होगी, लेटर ऑफ रिक्वेस्ट प्राप्त होगी किसी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी को जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने चुना है। फिर ये जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उस लेटर ऑफ रिक्वेस्ट को फॉरवर्ड करेगी। अब वो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट किसी को भी भेज सकती है, वो सीएमएम को भेज सकती है, सीजेएम को भेज सकती है, किसी एमएम को भेज सकती है, किसी जेएम को भेज सकती है, जिसको भी वो सही समझे वो अपॉइंट कर सकती है इसके बारे में। और उसके बाद वो वाला बात होगा जो मैंने आपको बताया कि ये जो जजेस हैं, ये जो अथॉरिटीज हैं, ये उसी के हिसाब से, उस रिक्वेस्ट के हिसाब से उस व्यक्ति को सम्मन करेंगे जिससे उसकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो सके, या किसी से वो डॉक्यूमेंट या वो चीज मंगाएँगे जिसके बारे में वो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट है। ठीक है, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि वो जो अथॉरिटी है, वो जो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट है, उसको किसी पुलिस ऑफिसर के पास भेज दे जो उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करेगा, ठीक है, जिसके बारे में वो जुड़ा हुआ है। पर ऐसा तभी होगा अगर वो जो अपराध है जिसके बारे में वो रिक्वायर, जो, जो ऐसा माना जाएगा जब उसके पास फॉरवर्ड करी जाएगी पुलिस ऑफिसर के पास, जैसे कि वो जो अपराध है जिसके बारे में वो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट है वो भारत में ही हुआ हो। मतलब ऐसा प्रिजम्पशन होगा जब भी पुलिस ऑफिसर को हम फॉरवर्ड करेंगे कि आप इस तरीके से इन्वेस्ट करो इस सिचुएशन में, इस रिक्वेस्ट के ऊपर, जैसे कि भारत के अंदर ही वो अपराध हुआ है। ऐसा क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि हमारी इंडियन पुलिस है ना, इंडियन पुलिस की जो भी जुडिक्शंस हैं, जो भी पावर्स हैं इन्वेस्टिगेट करने की, वो हमारे सीआरपीसी की वजह से इंडिया तक लिमिटेड है, इंडिया की टेरिटरीज तक लिमिटेड है। तो ये बहुत बड़ी परेशानी हो जाएगी अगर अथॉरिटी बोलेगी पुलिस ऑफिसर से कि आप इन्वेस्टिगेट करो इस लेटर ऑफ रिक्वेस्ट के इंफॉर्मेशन को, पर उसमें दिक्कत ये हो जाएगी क्योंकि वो एक ऐसी चीज है तो देश से बाहर हुई है, तो पुलिस वाला तो कह देगा कि ये मेरी जुडिक्शन का काम ही नहीं है, मैं कर ही नहीं सकता, मेरे को सीआरपीसी अलाउ ही नहीं करता। इसलिए इस प्रिजम्पशन की जरूरत पड़ी है। जब भी ऐसा होगा पुलिस की सहायता मांगी जाएगी तो ये मान लिया जाएगा जैसे कि वो जो अपराध है वो भारत में ही हुआ हो। इस प्रिजम्पशन की वजह से जो पुलिस है उसको परेशानी नहीं होगी और वो उसके बारे में इन्वेस्टिगेट कर पाएगी। तो कहने का मतलब क्या है, जब पाशा उल्टा होगा और कोई फॉरेन कोर्ट या फॉरेन अथॉरिटी हमारे कोर्ट्स की सहायता मांगेगी तो वो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट जारी करेगी जो सेंट्रल गवर्नमेंट के निर्देश के अनुसार किसी अथॉरिटी पे जाएगा, और वो जो अथॉरिटी है उसको या तो जजेस के पास भेज सकती है, जो मैंने आपको बताया सीजेएम, सीएमएम, एमएम, जेएम, इन लोगों के पास भेज सकती है और उनको बोल सकते हैं कि आप स्टेटमेंट रिकॉर्ड करो या फिर डॉक्यूमेंट और चीज को मंगाओ, या फिर पुलिस ऑफिसर के पास भेज सकती है जिससे कि वो इन्वेस्टिगेट कर सके। डिपेंड करता है कि वो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट का नेचर क्या है। अगर वो स्पेसिफिक है, क्लियर है कि किस व्यक्ति की बात हो रही है, किस चीज की बात हो रही है, तो, तो जज के पास भेजना ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि वो डायरेक्टली बुला लेगा। पर अगर थोड़ी सी अनक्लैरिटी है, पता ही नहीं है, थोड़ी सी पॉइंट्स में क्लैरिटी कम है, तो हो सकता है कि इन्वेस्टिगेशन की जरूरत पड़े, और इन्वेस्टिगेशन के लिए हमेशा पुलिस ऑफिसर के पास भेजेगी रिक्वेस्ट जो हमारी अथॉरिटी है। दोनों ही सिनेरियो में जो काम है, जिस बारे में रिक्वेस्ट है, उसका पूरा होना जरूरी है। ठीक है। फिर हमारा सबसेक्शन टू कहता है कि जो भी एविडेंस प्राप्त होगा सबसेक्शन वन के अंदर और जो भी उसकी ऑथेंटिकेटेड कॉपीज होंगी उन सबको फॉरवर्ड किया जाएगा उस मजिस्ट्रेट के द्वारा या उस पुलिस ऑफिसर के द्वारा। किसको किया जाएगा फॉरवर्ड? सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो सेंट्रल गवर्नमेंट बीच में एज मीडिएटर काम कर रही है, ठीक है। और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, उसको फर्दर ट्रांसमिट कर देगी उसी कोर्ट के पास, उसी अथॉरिटी के पास जिसने वो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट जारी किया था। तो कहने का मतलब है जब पाशा उल्टा होता है, जब हमसे रिक्वेस्ट करी जाती है तो बीच में हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट खड़ी रहती है। सेंट्रल गवर्नमेंट ही ऐसी रिक्वेस्टों को प्राप्त करती है, वही देखती है कि भाई हमको कोर्ट के पास भेजना है या इन्वेस्टिगेशन पुलिस ऑफिसर के पास भेजना है, और ये जो कोर्ट है और ये जो पुलिस है अपना काम पूरा करने के बाद उसको सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही भेजते हैं, डायरेक्टली नहीं भेजते। और फिर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसको फर्दर फॉरवर्ड कर देती है उसी अथॉरिटी के पास जिसने भी उस रिक्वेस्ट को किया था। ठीक है बच्चे, क्या हम सभी लोग समझ पाए हैं? 166 बी क्लियर है सभी लोगों को? समझ में आ गया बच्चे?
Yes sir.
Yes, sir.
ठीक है, तो ये तो हो गई ऐसे सेक्शंस जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, पर हाँ हमने पढ़ लिए। अब थोड़ा सा हम जिस तरफ बढ़ रहे हैं, जिस डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं, थोड़ी सी महत्वपूर्णता बढ़ेगी। बढ़ेगी इन द सेंस ये बहुत एसेंशियल है अगर हमको इन्वेस्टिगेशन की सही प्रक्रिया को इलेबोरेटेड मैनर में समझना है। तो खासा ध्यान दें बच्चे सेक्शन 167 पर। तो इस पे आप लिख सकते हो इंपॉर्टेंट। ठीक है, क्यों है ये इतना इंपॉर्टेंट? क्योंकि ये ऐसे प्रोसीजर के बारे में बताता है, अगर जो इन्वेस्टिगेशन है वो कंप्लीट नहीं हो पाती 24 आवर्स के अंदर। और आपको सुन के इसका हेडिंग देख के थोड़ा सा अटपटा भी लग सकता है कि 24 घंटे के अंदर इन्वेस्टिगेशन पूरी भी हो सकती है क्या? This is the primary question जो हमको पूछना चाहिए। पर वो इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए कि हो सकती है या नहीं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर नहीं हुई है तो क्या करना है। जो होने वाला है 99% केसेस में तो होगा क्या? अब देखो, जब भी किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट किया जाता है, डिटेन किया जाता है कस्टडी के अंदर, और ऐसा लगता है कि जो इन्वेस्टिगेशन है जिसकी, जिस, जिस केस में उसको अरेस्ट किया, डिटेन किया है, उसकी जो इन्वेस्टिगेशन है वो कंप्लीट नहीं हो पाएगी 24 घंटों के अंदर। 24 घंटों के अंदर जो इन्वेस्टिगेशन है उसको कंप्लीट करना मुश्किल है। और साथ ही साथ ऐसे ग्राउंड्स हैं, ऐसे आधार है जिसकी वजह से ऐसा लग रहा है कि वो जो एक्यूजेशन लगी है इस व्यक्ति पे जिसको अरेस्ट किया है, जिसको डिटेन किया है, या उसके खिलाफ जो इंफॉर्मेशन प्राप्त हुई है उसमें दम है, वो वेल फाउंडेड है। तो ऐसी सिचुएशन में जो थाना इंचार्ज साहब हैं या जो पुलिस ऑफिसर है जो इन्वेस्टिगेट कर रहा है, मतलब जो आईओ है, पर यह जरूरी है कि वो सब इंस्पेक्टर की रैंक से नीचा नहीं होना चाहिए। तो ये जो थाना इंचार्ज हैं और ये जो आईओ हैं वो तुरंत के तुरंत जितना जल्दी हो सकेगा ट्रांसमिट करेंगे नियरेस्ट जुडिशियल मजिस्ट्रेट को। क्या ट्रांसमिट करेंगे? जो भी उन्होंने अपनी डायरी के अंदर एंट्री करी है उस केस से रिलेटेड, जो भी प्रोसीजर है उसके अनुसार, और वो जो व्यक्ति है जिसको उन्होंने अरेस्ट किया है, डिटेन किया है, उसको भी मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेंगे। वैसे इसका मुझे लग रहा है आपको जो एसेंस है वो पहले से ही पता है, क्योंकि हमने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी ये चीज पढ़ी थी, और जब मैं आपने, मैंने आपको अरेस्ट पढ़ाया था, अ, सीआरपीसी के ही अंदर, तब भी हमने ये 24 घंटे वाली बात को समझा था। पर यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट पूरी तरीके से खुल के आता है, पूरी पिक्चर सामने आती है, और वो पिक्चर बड़ी सिंपल सी है।
वो पिक्चर ये कह रही है कि कोई भी केस, कोई भी स्थिति जिसके अंदर किसी इंफॉर्मेशन के आधार पर या किसी बिलीफ के आधार पर जो पुलिस ऑफिसर्स हैं किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर लेते हैं और डिटेन कर लेते हैं, और जिस केस में उन्होंने अरेस्ट किया है उस व्यक्ति को, जिस वजह से अरेस्ट किया उस व्यक्ति को, ऐसा लग रहा है कि उसके बारे में जो इन्वेस्टिगेशन है वो 24 घंटे के अंदर, 24 आवर्स के अंदर कंप्लीट होना पॉसिबल नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन में ये जो हमारा पुलिस ऑफिसर है, थाना इंचार्ज या फिर आईओ साहब, अगर उनको लग रहा है कि जो इंफॉर्मेशन प्राप्त हुई है जिसकी वजह से हमने अरेस्ट किया है या और कोई आधार है, उसमें दम है, ऐसा हो सकता है कि जिस व्यक्ति को अरेस्ट किया है हमने वो मिला हो, उसने अपराध किया हो, तो ऐसी सिचुएशन में वो जो भी रिकॉर्ड्स हैं उस केस से जुड़े हुए और वो जो व्यक्ति है, दोनों को उठा के नियरेस्ट मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है। और ये जो ज़िम्मेदारी है बच्चे, ये बाध्यता है, मतलब यहाँ पे चॉइस नहीं है पुलिस वाले की, उनको करना ही करना होगा ऐसा। और एक और बात, कई बार बच्चे इस बात को समझते नहीं है, यहाँ पर बात 24 घंटे इंपॉर्टेंट नहीं है। आप ऐसा बिल्कुल ना समझें कि 24 घंटे पूरे हो जाएँगे तब पुलिस वाले जाएँगे मजिस्ट्रेट के सामने उसको लेके, नहीं, या फिर 24 घंटे होने से जस्ट पहले जाएँगे, नहीं, यहाँ पे आधार 24 घंटे नहीं है। 24 घंटे तो हमको बस इसीलिए समझना है कि इसके भीतर जो हमारा पुलिस वाला है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है या थाना इंचार्ज है, उसको जज करना है कि आने वाले 24 घंटे में मैं इसकी इन्वेस्टिगेशन पूरी कर पाऊँगा या नहीं। और अगर ऐसा फील हो रहा है कि ऐसा पॉसिबल नहीं है तो तुरंत के तुरंत, जैसे ही ये बिलीफ आ गया कि नहीं हो पाएगी 24 घंटे के अंदर इन्वेस्टिगेशन, आपको तुरंत मजिस्ट्रेट के सामने लेके जाना है, आपको वो पूरे 24 घंटे पूरा होने का इंतजार नहीं करना है, ठीक है। तो ये है हमारा सबसेक्शन वन, 24 घंटे वाली बात। अब देखो सबसेक्शन टू, अब ज़िम्मेदारी शुरू हो जाएगी मजिस्ट्रेट की। पुलिस ने अपना काम पूरा कर दिया, पुलिस ने फॉरवर्ड कर दिया सब कुछ। अब ये जो मजिस्ट्रेट साहब हैं जिनके सामने इस एक्यूज व्यक्ति को भेजा गया है जिसको अरेस्ट किया था, अब वो चाहे तो भले ही उनके पास उस केस के अंदर जुरिस्डिक्शन हो ना हो, ये बड़ा महत्वपूर्ण बात है, अभी इसको एक्सप्लेन करूँगा। ये जो मजिस्ट्रेट साहब हैं जिनके सामने उस एक्यूज पर्सन को पेश किया गया है, उस जज साहब के पास भले ही जुरिस्डिक्शन हो या ना हो, वो समय समय पर उस व्यक्ति की डिटेंशन को ऑथराइज कर देंगे। डिटेंशन मतलब उनको सलाखों के पीछे रखने के लिए ऑथराइज कर देंगे, जैसा भी मजिस्ट्रेट को ठीक लगे, ठीक है। तो मजिस्ट्रेट साहब समय समय पर जैसा उनको समझ में आए, जैसा सही लगे, उसको समय समय पर डिटेन करने का ऑर्डर एक्सटेंड करते रहेंगे। पर किसी भी सिचुएशन में ये जो पूरा ड्यूरेशन है जिसके लिए उस व्यक्ति को डिटेन किया जा सकता है मजिस्ट्रेट के ऑर्डर के अंदर, वो कभी भी इन टोटलिटी पंद्रह दिन से ज्यादा नहीं होगा। और इस पंद्रह दिन में वो वाले चौबीस घंटे भी काउंट होंगे जब उसको मजिस्ट्रेट के सामने पहले पेश किया गया था। तो पंद्रह दिन से ज्यादा डिटेन नहीं कर सकते हैं। और खासकर अगर वो जो मजिस्ट्रेट है जो ये डिटेंशन को ऑथराइज कर रहा है बार-बार, अगर उनके पास जुरिस्डिक्शन नहीं है उस केस के अंदर कि वो ट्रायल नहीं चला सकते और उनको लग रहा है कि इस व्यक्ति को डिटेन करना अननेसेसरी है, मतलब जरूरी नहीं है इसको डिटेन करना, तो ऐसी सिचुएशन में वो चाहें तो ये भी ऑर्डर जारी कर सकते हैं कि इस एक्यूज्ड को उस मजिस्ट्रेट के सामने लेके जाओ जिस मजिस्ट्रेट का जुरिस्डिक्शन है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, बहुत मजेदार पॉइंट है। ठीक है, तो पहले मैं आपको इतना बता देता हूं, इतना समझा देता हूं जितना मैंने पढ़, पढ़ा, मैंने आपको पढ़ा दिया है। देखो सबसेक्शन टू के अंदर सबसे पहले एक बात को समझो। अभी जो सबसेक्शन वन के अंदर हमने 24 आवर्स वाला रूल पढ़ा कि आपको लग रहा है कि इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं हो पाएगी 24 आवर्स में, तो उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है। तो ये जो मजिस्ट्रेट है जिसकी बात हो रही है, उसके लिए जो शब्दावली इस्तेमाल की गई है वो है नियरेस्ट। क्या है बच्चे? नियरेस्ट। नियरेस्ट मतलब जो सबसे पास है, मतलब जो पेश करना है 24 घंटे के अंदर, वो जरूरी नहीं है कि ऐसे मजिस्ट्रेट के पास ही सामने पेश करो जो मजिस्ट्रेट आगे चल के केस चलाएगा, मतलब ऐसा मजिस्ट्रेट जिसका उस केस के ऊपर जुरिस्डिक्शन होगा, ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है। पुलिस वाले उस व्यक्ति को किसी भी ऐसे मजिस्ट्रेट के पास लेके जा सकते हैं जो सबसे पास हो, जो सबसे नियरेस्ट हो। ठीक है, तो इस स्थिति की वजह से दो सिचुएशंस बच्चे बन सकती हैं। कैसे बनेंगी दो सिचुएशंस? कि वो जो पुलिस है, वो जो पुलिस है उसने एक्यूज्ड व्यक्ति को या तो ऐसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया है जिसका जुरिस्डिक्शन है, या फिर ऐसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया है जिसका जुरिस्डिक्शन नहीं है, क्योंकि दोनों ही पॉसिबिलिटी हो सकती है। दोनों में से कोई भी सिचुएशन हो, पहले तो हमको यह समझना है कि ये जो मजिस्ट्रेट साहब हैं, भले ही उनका जुरिस्डिक्शन हो चाहे ना हो, वो जो व्यक्ति उनके सामने पेश किया गया है उसका वो फर्दर डिटेंशन ऑथराइज कर सकते हैं। मतलब बोल सकते हैं कि इसको अभी डिटेन करके ही रखो, उसका फर्दर डिटेंशन ऑथराइज कर सकते हैं समय समय पर। जैसे अभी एक दिन के लिए बढ़ा दिया, फिर दो दिन के लिए बढ़ा दिया, फिर तीन दिन के लिए बढ़ा दिया। ठीक है, और ये जो बढ़ाने बढ़ाने की लिमिट है वो ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा इन टोटलिटी पंद्रह दिन की है। तो अपर लिमिट क्या है फर्दर डिटेंशन करने की? पंद्रह दिन। ठीक है, तो आप एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन जैसा भी कर रहे हो, इन टोटलिटी वो पंद्रह दिन से ज्यादा नहीं होना चाहिए। फिर चाहे आप कोई से भी मजिस्ट्रेट हो। पर ये वाली बात कब की, कब लागू होगी? जब मजिस्ट्रेट साहब को फर्दर डिटेंशन जरूरी लग रहा है। पर मानो स्थिति ऐसी हो जाए कि मजिस्ट्रेट साहब को फर्दर डिटेंशन जरूरी नहीं लग रहा, ऐसा भी तो हो सकता है। मजिस्ट्रेट साहब को लगे कि कुछ दम ही नहीं है, पुलिस वालों ने बेकार में अरेस्ट कर लिया है। अगर ऐसी स्थिति है और वो जो मजिस्ट्रेट साहब हैं वो ऐसे मजिस्ट्रेट साहब हैं जिनका जुरिस्डिक्शन नहीं है उस केस के ऊपर, मतलब वो कार्रवाई नहीं चलाएँगे आगे, तो ऐसी सिचुएशन में वो मजिस्ट्रेट साहब उस व्यक्ति को रिलीज नहीं कर सकते, छोड़ नहीं सकते। भले ही उन्हें लग रहा है कि दम नहीं है, फिर भी छोड़ नहीं सकते। फर्दर डिटेंशन तो अलाउ कर सकते हैं पर छोड़ नहीं सकते। अगर उन्हें लग रहा है कि फर्दर डिटेंशन जरूरी नहीं है तो ये मजिस्ट्रेट उस व्यक्ति को ऐसे मजिस्ट्रेट के सामने फॉरवर्ड कर देगा जिस मजिस्ट्रेट का जुरिस्डिक्शन होगा। तो ये जो मजिस्ट्रेट है जिसके पास जुरिस्डिक्शन नहीं है, उसके पास फर्दर डिटेंशन करवाने की तो पावर है, पर उसको छोड़ने की पावर नहीं है। अगर ऐसा लग रहा है कि छोड़ना है तो ऐसे मजिस्ट्रेट के पास भेज दो जिसका जुरिस्डिक्शन है, वो खुद देखेगा कि छोड़ा जाना चाहिए या नहीं। पर अभी कहानी पूरी नहीं हुई। ये जो मजिस्ट्रेट साहब हैं जिसको, जिनको हमने बोला कि वो फर्दर डिटेंशन अलाउ कर सकते हैं और उसकी जो लिमिट है वो पंद्रह दिन की है। कितने दिन की है? पंद्रह दिन की। ये जो पंद्रह दिन की लिमिट है ये केवल उस डिटेंशन पे लागू होती है जो पुलिस की कस्टडी में होता है। पुलिस की कस्टडी के अलावा कोई और डिटेंशन पंद्रह दिन से भी ज्यादा एक्सटेंड कर सकता है। पहली बात अभी मैं एक्सप्लेन करूँगा। तो कहने का मतलब ये जो 15 डेज लिमिट है it applies only to police custody, not to any other custody. अब वो एनी अदर कस्टडी कौन सी होती है वो मैं अभी एक्सप्लेन करूँगा आपको।
पर अगर वो एनी अदर कस्टडी में पंद्रह दिन से ज़्यादा भी रख रहे हो तो ये ज़रूरी है कि मजिस्ट्रेट के साथ पास एडुकेट ग्राउंड्स होने चाहिए। क्या होने चाहिए? एडिक्वेट ग्राउंड्स, पर्याप्त आधार होने चाहिए। पर किसी भी स्थिति में, अब सुनना बड़े ध्यान से, किसी भी स्थिति में जो मजिस्ट्रेट साहब है, फिर वो चाहे पुलिस कस्टडी हो चाहे दूसरी कस्टडी हो, किसी भी एक्यूज का डिटेंशन अलाउ नहीं करेंगे एक ऐसी अवधि के लिए जो ज़्यादा होगी नब्बे दिन से, मतलब मैक्सिमम 19 डेज़ के लिए। अगर वो जो अपराध है जिसके लिए उसे डिटेन किया जा रहा है, जो उस पर एलिगेशन है, वो एक ऐसे अपराध के लिए है जिसमें मृत्यु दंड का प्रावधान है। लिखते चलना बच्चे साथ साथ, जिसमें मृत्यु दंड का प्रावधान है, जिसमें लाइफ इंप्रिजनमेंट का प्रावधान है, या फिर ऐसे किसी भी इंप्रिजनमेंट का जो 10 साल या 10 साल से ज़्यादा का है। तो अगर वो जो व्यक्ति है जिसको डिटेन किया है उसको ऐसे किसी अपराध के लिए किया है जिसमें सजा 10 या 10 साल से ज़्यादा है, इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ है या डेथ पेनल्टी है, तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा सारी कस्टडी मिला के नब्बे दिन तक आप डिटेन कर सकते हो। पर अगर वो जो अपराध है, वो जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है जिसके लिए उसको डिटेन किया जा रहा है, वो किसी दूसरे ऑफेंस से जुड़ी हुई है। दूसरा ऑफेंस मतलब कोई भी ऐसा अपराध जिसमें जो सजा का प्रावधान है वो दस साल से कम का है, फिर वो चाहे नौ हो, आठ हो, सात हो, छह हो, पाँच हो, चार हो, जो भी हो। तो ऐसी स्थिति में जो ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे किसी व्यक्ति को डिटेन किया जा सकता है वो सिक्सटी डेज़ के लिए किया जा सकता है। कितने दिन के लिए? सिक्सटी डेज़ के लिए। तो दस साल, दस साल से ज़्यादा लाइफ इंप्रिजनमेंट डेथ नाइनटी डेज़, दस साल से कम सिक्सटी डेज़, तीस दिन का फ़र्क है दोनों में। और दोनों ही स्थिति में, चाहे नब्बे दिन वाली सिचुएशन हो चाहे साठ दिन वाली सिचुएशन हो, जैसे ही ये नब्बे और साठ दिन पूरे हो जाएँगे तो उस व्यक्ति को छोड़ना ही पड़ेगा बेल पर, उससे ज़्यादा उसको डिटेन नहीं कर सकते। अगर वो व्यक्ति बेल देने के लिए तैयार है उसको छोड़ना ही पड़ेगा। ठीक है, पॉइंट नंबर बी देख लो, एक साथ एक्सप्लेन कर दूँगा पूरा। कोई भी मजिस्ट्रेट ऑथराइज नहीं करेगा किसी भी एक्यूज की डिटेंशन पुलिस कस्टडी में, ध्यान से देखना, जब तक कि वो जो एक्यूज्ड है वो खुद से इन पर्सन प्रेजेंट ना किया गया हो मजिस्ट्रेट के सामने पहली बार, और हर बार जब भी उसकी कस्टडी को बढ़ाया गया। तो कहने का मतलब है पुलिस कस्टडी को पहली बार देने के लिए या उसको एक्सटेंड करने के लिए, वो जो पंद्रह दिन तक की लिमिट है, ये जरूरी है कि वो व्यक्ति जिसका डिटेंशन होना है वो खुद इन पर्सन उपस्थित होना चाहिए मजिस्ट्रेट के सामने। पर अगर बात करूँ जुडिशियल कस्टडी की, जुडिशियल कस्टडी मतलब पुलिस कस्टडी के अलावा दूसरी कस्टडी की, वहाँ पर दोनों काम चल जाएँगे, चाहे एक्यूज खुद पर्सनली आ जाए, चाहे डिजिटली आ जाए, इलेक्ट्रॉनिक वीडियो लिंकेज से आ जाए, मतलब कैमरा वगैरह के थ्रू आ जाए, दोनों ही सिचुएशन में उसकी फर्दर डिटेंशन को एक्सटेंड किया जा सकेगा। ठीक है, आखिरी बात, कोई भी मजिस्ट्रेट जो सेकंड क्लास का है, जो सबसे नीचे वाले पायदान पे मजिस्ट्रेट साहब होते हैं, जिनको पावर नहीं दी गई है हाई कोर्ट के द्वारा, वो कभी भी ऑथराइज नहीं कर सकते डिटेंशन पुलिस कस्टडी के अंदर। मतलब जो judicial magistrate of second class होते हैं वो कभी भी किसी व्यक्ति को पुलिस कस्टडी में नहीं भेज सकते हैं। ठीक है, अब फटाफट से बारी-बारी से रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से। ठीक है, कहाँ थी कहानी हमारी? 24 घंटे के अंदर किसी व्यक्ति को पेश किया पुलिस वालों ने मजिस्ट्रेट साहब के सामने। अब यहाँ पे ये जो मजिस्ट्रेट साहब हैं उस व्यक्ति को पुलिस कस्टडी में रख सकते हैं ज्यादा से ज्यादा 15 दिन के लिए। अगर उसके बाद डिटेंशन करना है तो वो पुलिस कस्टडी में नहीं हो सकता, वो केवल किसी और कस्टडी में हो सकता है, और किसी और कस्टडी का मतलब है जुडिशियल कस्टडी। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि हमारा जो, हमारा जो सीआरपीसी है वो दो तरीके की कस्टडी का प्रावधान करता है। मोटे तौर पर आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, दो तरीके की कस्टडी हमको पक्का पता होनी ही चाहिए। पहली है बच्चे पुलिस कस्टडी और दूसरी है जुडिशियल कस्टडी।
पुलिस कस्टडी का मतलब होता है कि वो व्यक्ति पुलिस के पास रहता है और इन्वेस्टिगेशन के दौरान उससे पूछताछ भी हो सकती है, ठीक है, थाने में रहता है, ठीक है, प्रेशर में रहता है, पुलिस वाले उस पर प्रेशर बनाते हैं। इसकी जो अवधि है, पुलिस कस्टडी की जो मैक्सिमम लिमिट है, वो बच्चे पंद्रह दिन की है। कितनी है? फिफ्टीन डेज इन टोटलिटी। पंद्रह दिन के बाद अगर आपको डिटेन करना है तो उसमें केवल जुडिशियल कस्टडी ही पॉसिबल है। जुडिशियल कस्टडी का मतलब क्या होता है कि वो जो व्यक्ति है उसको जेल भेज दिया जाता है अंडर ट्रायल की तरह। मैंने आपको बताया था पहले कि जेल में दो सेगमेंट होते हैं, एक तरफ वो लोग रहते हैं जो कन्विक्ट हो चुके हैं, जिनको सजा हो चुकी है, और एक तरफ वो रहते हैं जिनकी तरफ, जिनके खिलाफ केस चल रहा है, अंडर ट्रायल बोलते हैं, तो उनको जेल भेज देंगे। जेल भेजने को बोलते हैं जुडिशियल कस्टडी। जुडिशियल कस्टडी की जो सीमा है वो दो है, साठ दिन और नब्बे दिन। और इसका आधार क्या है? साठ दिन तक की जुडिशियल कस्टडी पॉसिबल है तब जब जो सजा है वो दस साल से कम है उस अपराध में जिसका एलिगेशन है, और सजा अगर दस साल से ज्यादा है, लाइफ इंप्रिजनमेंट है या फिर डेथ है, तो नब्बे दिन तक की। मैक्सिमम लिमिट किसकी जुडिशियल कस्टडी कितनी है? साठ दिन या नब्बे दिन। जैसे ही ये साठ दिन या नब्बे दिन पूरे होंगे, बेल दे दी जाएगी, बेल दे दी जाएगी। ठीक है, समझ गए आप लोग? Police custody 15 days, judicial custody 60 और 90 डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन. फिर कुछ ज्यादा कुछ बातों का हमको खासा ध्यान रखना पड़ता है, और वो खासा ध्यान क्या है? खासा ध्यान ये है कि वो जो व्यक्ति है जिसको पुलिस कस्टडी में भेजा जा रहा है, अगर मजिस्ट्रेट साहब किसी व्यक्ति को पुलिस कस्टडी में भेज रहे हैं, बोला ना समय समय पर उसको पुलिस कस्टडी में भेज सकते हैं, एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, तीन दिन के लिए, मैक्सिमम लिमिट पंद्रह दिन। जब भी किसी व्यक्ति को पुलिस कस्टडी भेजा जाएगा या उसकी टर्म को एक्सटेंड किया जाएगा पुलिस कस्टडी के अंदर, उस व्यक्ति का मजिस्ट्रेट के सामने मौजूद होना जरूरी है। इसको बोलते हैं in person. In person present होना जरूरी है।
जब तक वो व्यक्ति खुद से मौजूद नहीं है मजिस्ट्रेट के सामने, मजिस्ट्रेट कभी भी ऐसे किसी व्यक्ति की पुलिस कस्टडी की अवधि बढ़ा नहीं सकता और उसको पुलिस कस्टडी भेज नहीं सकता। पर वहीं जुडिशियल कस्टडी बढ़ाने के लिए या जुडिशियल कस्टडी में भेजने के लिए इन पर्सन मौजूद होना उस एक्यूज्ड व्यक्ति का जरूरी नहीं होता है। ठीक है, तो एक ये एलिमेंट है जिसको हमें हमेशा याद रखना है, कभी भूलना नहीं है। ठीक है, और जो हमारा judicial magistrate of first class होता है, जो हमारा जीएम है सेकंड क्लास, उसके पास कोई पावर नहीं होती पुलिस कस्टडी में भेजने की किसी भी व्यक्ति को। तो कभी भी जीएम ऑफ सेकंड क्लास किसी भी व्यक्ति को पुलिस कस्टडी में भेजने के सक्षम नहीं होते हैं। ठीक है, अब फटाफट से एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं बच्चे। यहाँ तक बात समझ में आ गई है सभी लोगों को? सब कुछ समझ में आ रहा है?
सर जैसे कई बार ऐसे होता है कि मैंने मतलब न्यूज़पेपर में हेडलाइंस पढ़ी हैं कि ओ, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया कि इस बंदे को तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट टू हंड्रेड डेज हो गए थे फिर भी इसको बेल नहीं मिली, तो सर वो कब हो जाता है?
हाँ जी। हम्म। हाँ देखो, ये जो आप बात बता रहे हो, और ऐसा ये बहुत बड़ी परेशानी है, काफी लोगों के साथ इनजस्टिस हुआ है, बट उसकी वजह है, मैं आपको बताता हूँ, और वो वजह यहीं पे लिखी हुई है। अगर आप लोगों ने किसी ने भी ध्यान से पढ़ा होगा तो आप उस चीज को आइडेंटिफाई भी कर सकते हो कि ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है नब्बे दिन या साठ दिन के छोड़ने के बा-, बाद की छोड़ने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है बेल देने की। उस व्यक्ति को जेल का दरवाजा खोल के रोड पे खड़ा करने की जिम्मेदारी नहीं है, उस व्यक्ति को बेल देने की है। बेल क्या होता है? बेल के लिए आपको अप्लाई करना पड़ता है, पूरा प्रोसेस होता है, आपको कुछ सिक्योरिटी देनी पड़ती है, जो भी मजिस्ट्रेट साहब डिटरमाइन करें। तो अगर वो जो व्यक्ति है बेल देने के लिए तैयार है, मतलब उन कंडीशंस को मानने के लिए तैयार है जो मजिस्ट्रेट साहब इंपोज कर रहे हैं उसको छोड़ने के लिए, तब ही उसको छोड़ा जाएगा। मतलब ये जो साठ दिन और नब्बे दिन की अवधि जब पूरी हो जाती है तो उस व्यक्ति के फेवर में हक आ जाता है बेल पाने का। फिर वो उस हक का इस्तेमाल करता है या नहीं करता, वो उसकी मर्जी है। अगर वो अप्लाई करेगा और उन टर्म्स और कंडीशंस को मानेगा जो मजिस्ट्रेट साहब इंपोज कर रहे हैं, तो तो मजिस्ट्रेट साहब को उसे छोड़ना ही पड़ेगा। पर अगर वो खुद से वो चीजें नहीं करता है तो उसे खुद से धक्का देके जेल से बाहर नहीं निकाला जाएगा।
ठीक है, क्लियर है, समझ के बात को?
यस सर सर और कई बार जैसे मान लो किसी को थर्टी डेज हो गए तो उसको बेल ग्रांट कर दी, तो फिर और उसके बाद वो बेल के टर्म्स वायलेट करता है, तो फिर सर उसको दोबारा डाल देंगे और फिर
हम्म, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम्म, फिर पकड़ लेंगे। हम्म, पर पीरियड टोटल काउंट होगा, पहले वाला भी काउंट होगा, बाद वाला भी काउंट।
ओके सर और अगर सर फिर वो नाइन्टी डेज के बाद भी वायलेट करता है, जैसे बेल के कुछ कंडीशंस तो तब भी होंगी नाइन्टी डेज।
फिर पकड़, देखो क्या होता है, देखो बच्चे क्या ये जो जितने भी ये प्रावधान बनाए गए ना, जितने भी ये सिचुएशंस बनाए गए हैं, ये ये एंश्योर करने के लिए बनाए गए हैं कि वही वो जो आपने परेशानी शेयर करी कि लोग जब तक उनके खिलाफ कोई अपराध साबित ना हो जाए जेल में पड़े ना रहे, लैंग्वेज ना करते रहे, तो उसके लिए हमने ये प्रोटेक्शंस बनाई गई हैं। अब जो भी बातें आप बता रहे हो ना, जैसे मानो किसी को बेल पे छोड़ा गया कुछ कंडीशंस पे, अब वो उस बेल के कंडीशंस को वायलेट कर रहा है, अब वहाँ पर जो हमारे सीआरपीसी के डिफरेंट डिफरेंट प्रोविजंस हैं जो डील करते हैं बेल की कंडीशंस के वायलेशन के साथ, वो इफेक्ट में आ जाते हैं, तो वो प्रतिक्रिया ही बिल्कुल अलग हो जाती है। यहाँ से थोड़ा सा प्रोसेस बिल्कुल आगे चला जाता है, क्योंकि वहाँ पर उस व्यक्ति को दोबारा पकड़ने का रीजन अलग होगा, क्योंकि वो बेल वायल बेल के कंडीशंस को वायलेट कर रहा है। ठीक है,
सर
यस सर ओके।
हाँ हाँ बच्चे,
सर मीन्स अगर कितना भी कोई भी आ, मतलब अपराध अगर किसी ने किया है उसे नाइन्टी डेज बाद अगर छोड़ दिया गया है उसके बाद मीन्स जिससे हम बोलते हैं रेगुलर बेल शायद तो उसके बाद सीधा उसे फिर पनिशमेंट जब होगी तब वो जेल में जाएगा बाकी वो फ्री हो जाएगा फिर।
हम्म। हाँ, बेल फ्री नहीं हो जाता बच्चे, जितना सीरियस अपराधी होता है उस पर उतनी कंडीशंस लगती हैं कि आप यहाँ से बाहर नहीं जाओगे, आप थाने आके रिपोर्ट करोगे। वो कौन सी मूवी थी, वो पूरी पिक्चर में लड़ाई इस बात से हुई थी, सिंघम, वो अजय देवगन वाली सिंघम ही होती है। हाँ, तो वो जो विलेन होता है, जो पहले वाली पार्ट की बात कर रहा हूँ, जिसमें वो साइन करने तो आता है थाने में, तो ऐसे बेल पे छोड़ देते हैं, पर उनको उनके ऊपर ऐसी कंडीशन लगा देते हैं कि आपको पुलिस स्टेशन आके साइन करना पड़ेगा, तो वो कुछ बच्चे वो उसमें भी काफी परेशानी रहती है।
जी सर।
ठीक है, चलो अब आ जाओ एक्सप्लेनेशन पे।
ले- सर
हाँ जी बच्चे।
सर लेकिन नाइन कोई जैसे मर्डर का केस चल रहा है किसी के ऊपर, हीनियस क्राइम है सर, उसको कई बार नाइन्टी डेज के बाद भी, भी बेल नहीं मिलती, तो ये क्या है सर?
हम्म हम्म हम्म। मतलब ये कहाँ से कि क्या सोर्स है इस बात का, आप बोल रहे हो कि 90 डेज के बाद बेल नहीं मिलती है?
नहीं सर, कई बार मैंने देखा है क्योंकि हाई कोर्ट में जाके अप्लाई करते हैं, यहाँ से रिजेक्ट हो जाती है नीचे से, और फिर वो बेल हाई कोर्ट में जाके अप्लाई करते हैं।
हम्म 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 हम्म। हाँ कर, देखो देखो, अ, नहीं देखो, देखो
यहाँ से क्यों रिजेक्ट होती है सर? ये वो तो सेल लिखा हुआ है ना सर वहाँ पे तो।
हाँ हमको समझना पड़ेगा, पहली बात तो क्लैरिटी लेनी पड़ेगी हमको, हमको ये देखना पड़ेगा कि उस व्यक्ति के 60 डेज या 90 डेज पूरे हुए हैं या नहीं।
अगर 60 डेज और 90 डेज डिपेंडिंग कि उसने क्राइम किया, जैसे आपने मर्डर का एग्जांपल लिया तो 90 डेज वाला क्राइटेरिया है। पहले तो हमें देखना पड़ेगा कि 90 डेज पूरे हुए हैं या नहीं। अगर 90 डेज पूरे हुए हैं तो जो बेल की कंडीशंस लगा रहे हैं, वही जो पहले बच्चे को मैंने आंसर दिया, अगर उस बेल की कंडीशंस को कंप्लाई कर रहा है वो एक्यूज तो, तो उसको छोड़ना ही पड़ेगा। खासकर कई बार लड़ाई इस बात पे हो जाती है कि जो मजिस्ट्रेट है वो बेल की कंडीशंस को ज्यादा सीरियस लगा देता है या सिक्योरिटी को ज्यादा मांग लेता है, तो ऐसी सिचुएशन में कई बार हाई कोर्ट के पास चले जाते हैं कि वो डिमीनिंग कंडीशंस हैं। ठीक है,
ठीक है सर, थैंक यू.
चलो अब आ जाओ एक्सप्लेनेशन पे। एक्सप्लेनेशन कहता है कि ये डिक्लेयर किया जाता है कि, अब देखना आप जो सारे सवाल पूछ रहे हो ना उसकी क्लैरिफिकेशन यहाँ पे मिल जाएगी आपको कि भले ही जो पीरियड हमने अभी पढ़ा, जिस जो कस्टडी के बारे में है, डिटेंशन के बारे में है, अगर वो जो व्यक्ति है जिसके फेवर में वो अधिकार आया है बेल फाइल करने का, अगर वो बेल को फर्निश नहीं करता है, मतलब उसके वही वाली बात जो मैंने बच्चे को बोली कि ये 60 दिन और 90 दिन का मतलब ये नहीं है कि उसको जेल के बाहर खड़ा कर देंगे कि आपका समय पूरा हो गया जाओ, नहीं, आप बेल के लिए अप्लाई कर सकते हो और आप करोगे और उसकी कंडीशंस को पूरा करोगे तो आपको बेल मिलेगी मिलेगी, पर अगर आप वो नहीं करते तो आपका फर्दर डिटेंशन रहेगा पॉसिबल। ठीक है, यही एक्सप्लेनेशन नंबर 1 कह रहा है। जहाँ तक वो वाली बात थी कि जब भी पुलिस कस्टडी आप रीअफर्म करेगा मजिस्ट्रेट साहब या देगा पहली बार, तो जरूरी है कि वो जो व्यक्ति है, वो जो एक्यूज्ड है, वो इन पर्सन पॉसिबल होना चाहिए, मतलब प्रेजेंट होना चाहिए। उसके बारे में एक्सप्लेनेशन नंबर 2 कहता है कि अगर कभी भी आगे चल के सवाल उठा कि एक्यूज्ड व्यक्ति को साम-, मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया था या नहीं, तो ऐसी स्थिति में उस एक्यूज्ड व्यक्ति की मौजूदगी प्रूफ करी जा सकेगी उसके हस्ताक्षर से, ठीक है, जो उस ऑर्डर पे लिए जाएँगे जब उसको पुलिस कस्टडी में भेजा जाएगा, जिस ऑर्डर को सर्टिफाई करेंगे मजिस्ट्रेट साहब, ठीक है, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि कभी भी अगर ऐसी सिचुएशन हो जाए कि ऑब्जेक्शन उठे कि जब ये पुलिस कस्टडी दी गई या उसको रीअफर्म किया गया, एक्यूज्ड व्यक्ति को प्रोड्यूस किया गया था या नहीं किया गया था, तो उसको साबित करने का सबसे बढ़िया तरीका है कि उस एक्यूज्ड व्यक्ति के हम हस्ताक्षर ले लेते हैं। किस पे हस्ताक्षर ले लेते हैं? उस ऑर्डर के ऊपर जब उसको डिटेंशन में भेजा जाता है। ठीक है, और अगर बात पुलिस कस्टडी की होती है, अगर बात जुडिशियल कस्टडी की होती है, और कोई भी एक्यूज व्यक्ति अगर टेक्नोलॉजी के माध्यम से पेश किया जाता है तो उसके बारे में जो हमारे मजिस्ट्रेट साहब है वो सर्टिफाई करते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वीडियो वीडियो लिंकेज के माध्यम से मेरे सामने ये प्रोड्यूस किया गया था। तो अगर पुलिस कस्टडी का मामला है तो सिग्नेचर, उस एक्यूज व्यक्ति के सिग्नेचर उसके डिटेंशन ऑर्डर पे सफिशिएंट प्रूफ है कि उसको पेश किया गया था। अगर जुडिशियल कस्टडी का मामला है तो मजिस्ट्रेट साहब का सर्टिफिकेशन कि उसको वीडियो लिंकेज के माध्यम से पेश किया गया था। तो अगर वो आया था खुद से इन पर्सन तो उसके हस्ताक्षर, और अगर वो ऑडियो वीडियो लिंकेज से आया था तो मजिस्ट्रेट साहब का सर्टिफिकेशन। ये दोनों ही सफिशिएंट प्रूफ होते हैं ये बात को साबित करने के लिए जो प्रतिक्रिया है, जो प्रक्रिया है पेश करने वाली, उसको फॉलो किया गया था। पर एक ये प्रोवाइजो है, इससे कई बार सवाल पूछा जा सकता है आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप। इसमें बोला जा रहा है कि अगर कोई महिला इन्वॉल्व है जिसकी उम्र 18 साल से कम है, तो ऐसी महिला की जो डिटेंशन है वो कस्टडी में होगी किसी रिमांड होम के या फिर किसी भी रिकॉग्नाइज्ड सोशल इंस्टीट्यूशन। मतलब अगर कोई महिला किसी अपराध में इन्वॉल्व है, कोई लड़की इन्वॉल्व है जिसकी उम्र 18 साल से कम, तो उसको जेल ना भेजकर हम किसी सोशल इंस्टीट्यूशन में, किसी रिमांड होम में भेजते हैं। अब यहाँ पर एक चीज है बच्चे जो आपको पता होनी चाहिए कि हमारे देश में एक कानून है जिसको हम बोलते हैं juvenile justice act, JJ act for short. ये जो कानून है ये डील करता है ऐसे लोगों से जिनकी उम्र 18 साल से कम है और जिनके ऊपर कोई भी अपराध करने का एक्यूजेशन लगता है। अब ये जो जेजे एक्ट है ये पूरा कॉम्प्रिहेंसिव प्रावधान करता है हर एक व्यक्ति के लिए जो 18 साल से कम का है, फिर वो चाहे लड़का हो फिर वो चाहे लड़का लड़की हो। अब जो भी प्रतिक्रिया होती है ऐसे लोगों के बारे में वो बच्चे जेजे एक्ट के अनुसार होती है। तो ये जो प्रोवाइजो है इसकी जो इसका जो महत्व है वो काफी हद तक खत्म हो गया है जब से हमारा जेजे एक्ट आया है। और हर वो चीज जो ऐसे व्यक्ति के साथ होगी जिसकी उम्र 18 साल से कम है वो आज के समय पे जेजे एक्ट के द्वारा निर्धारित होती है। जब मैं आपको माइनर एक्ट पढ़ाऊँगा तब मैं आपको जेजे एक्ट भी पढ़ाऊँगा, ठीक है।
क्लियर है? यहाँ तक सारी बातें समझ में आ रही हैं? एक बार यस बोल दो बच्चे फटाफट से, थोड़ा सा बड़ा सेक्शन है बट अभी तक क्लियर है सब कुछ?
Yes sir.
ठीक है। अब देखो सबसेक्शन टू ए, बस होने वाला है खत्म, ज्यादा नहीं बचा है। और ये जो सेक्शन, ये हमारा सबसेक्शन टू ए है, ये क्या कहता है कि जो भी बातें हमने अभी पढ़ी सबसेक्शन वन के अंदर, सबसेक्शन टू के अंदर, जो ऑफिसर इंचार्ज होता है पुलिस स्टेशन का या फिर जो हमारा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर होता है, बस वो सब इंस्पेक्टर से रैंक के नीचे नहीं होना चाहिए। अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए कि कोई भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट अवेलेबल ना हो, अगर ऐसी परिस्थिति आ जाए, ऐसी ऐसी सिचुएशन सामने खड़ी हो जाए कि कोई भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट अवेलेबल ही नहीं है जिसके सामने उस व्यक्ति को पेश कर सके, तो ऐसी सिचुएशन में इस थाना इंचार्ज की या आईओ की यह ज़िम्मेदारी है कि उस व्यक्ति को ट्रांसमिट किया जाएगा नियरेस्ट एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के पास। किसके पास? एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के पास है। मुझे लग रहा है आप लोग समझते होंगे, कई बार बताया बच्चे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट कौन होते हैं, फटाफट से एग्जांपल्स दो।
Sir like DM
DM S DM.
हाँ हाँ, यूपीएससी देख लिया करो, समझ जाओगे।
DM S DM.
ठीक है, तो ट्रांसमिट कर देंगे किसके पास? एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के पास, जिसके पास सारी पावर्स होंगी जो एक जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास होती हैं या फिर एक मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के पास होती हैं। ठीक है, और ये जो हमारा एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट है उसके प्रति वो सारी कार्यवाही पूरी करेंगे ये पुलिस वाले, जो भी वो किसी जुडिशियल मजिस्ट्रेट के बारे में करते, जैसे अपने डायरी के सारे रिकॉर्ड्स फॉरवर्ड करना, उस व्यक्ति को फॉरवर्ड करना। ठीक है, मतलब पुलिस वालों के लिए कोई फर्क नहीं है किसी जुडिशियल मजिस्ट्रेट में और किसी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट में। अगर जुडिशियल मजिस्ट्रेट मौजूद नहीं है तो वो सारा प्रोसेस जो भी उनकी जिम्मेदारियाँ हैं सबसेक्शन वन और सबसेक्शन टू के अंदर, वो सारी जिम्मेदारियाँ पूरी करेंगे टुवर्ड्स द एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट। और ये जो हमारे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब है, अगर इनको सही लगता है, इनको जरूरी लगता है, तो लिखित में ऑर्डर जारी करेंगे और उस व्यक्ति को डिटेंशन में रख सकते हैं, जो भी उनको ठीक लगे। और अगर वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब हैं तो उनके लिए जो मैक्सिमम लिमिट है किसी व्यक्ति को डिटेंशन में रखने की, वो बच्चे केवल सात दिन है। इस बात को आप याद रखना। तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की जो डिटेन करने की पावर है वो कितनी है? सेवन डेज की।
इन टोटल। ठीक है, और जैसे ही ये जो सात साल का, जो सात दिन का जो पीरियड है वो खत्म हो जाता है, तो वो जो एक्यूज्ड व्यक्ति है उसको छोड़ दिया जाएगा बेल पर, जब तक कि उस व्यक्ति के फर्दर डिटेंशन का ऑर्डर ना आ जाए किसी मजिस्ट्रेट के द्वारा, मतलब किसी जुडिशियल मजिस्ट्रेट के द्वारा। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि जो हमारे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब है वो ऐसी सिचुएशन में आके हेल्प करते हैं जहाँ पर कोई भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट अवेलेबल नहीं होता है, और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के प्रति जो हमारे पुलिस वाले हैं वो हर ज़िम्मेदारी को पूरी करते हैं जो वो किसी जुडिशियल मजिस्ट्रेट के प्रति करते हैं। और जो हमारे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब हैं वो लगभग लगभग वो सारी पावर्स भी रखते हैं जो किसी जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास होती है। बस छोटा सा डिफरेंस है, वो डिफरेंस ये है कि जहाँ जुडिशियल मजिस्ट्रेट उस व्यक्ति की कस्टडी को एक्सटेंड कर पा रहे थे बार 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 पंद्रह दिन तक, उसी काम को हमारे जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब हैं, जो पुलिस कस्टडी की बात कर रहा हूँ, जो हमारे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब हैं, वो उसको कर पाएँगे केवल सात दिन तक। और अगर सात दिन पूरे हो गए हैं और कोई भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट से कांटेक्ट नहीं हो पाया है, तो ऐसी स्थिति में वो व्यक्ति हकदार हो जाएगा सात दिन के बाद बेल पाने का। पर, पर अगर इन्हीं सात दिन के दौरान जब एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का ऑर्डर चल रहा था, किसी जुडिशियल मजिस्ट्रेट से कांटेक्ट हो जाता है और जुडिशियल मजिस्ट्रेट क्योंकि उसके पास तो पावर है पंद्रह दिन तक की पुलिस कस्टडी की, तो उस पीरियड को वो फर्दर एक्सटेंड कर सकता है। पर जब भी जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट है उस पीरियड को एक्सटेंड करेगा, उसमें वो सात दिन काउंट होंगे जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के ऑर्डर के अनुसार वो पहले से पुलिस कस्टडी में रह चुका है। तो मतलब जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट हैं उनको वो बचे हुए जो पीरियड है, बचे हुए जो आठ और नौ दिन बचे हुए हैं, केवल उतने ही दिनों के लिए फर्दर डिटेंशन कर सकेंगे पुलिस कस्टडी में। जुडिशियल मजिस्ट्रेट को अपने नए पंद्रह दिन नहीं मिलेंगे। वो सात दिन जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट ने उसको पुलिस कस्टडी में रखा वो भी काउंट होंगे उसी के साथ में। ठीक है, फिर अगला प्रोवाइजो कहता है कि ये जो पीरियड है जिसके लिए डिटेंशन किया जा रहा है, हमारे जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब है उनकी ये ज़िम्मेदारी है कि वो ट्रांसमिट करेंगे नियरेस्ट जुडिशियल मजिस्ट्रेट को उस केस से जुड़े हुए सारे रिकॉर्ड्स जो उन्हें प्राप्त हुए, वो सारी डायरीज की एंट्रीज जो पुलिस वालों ने उनको दी जो उस केस से जुड़ी हुई थी। ठीक है, और या फिर वो जो पुलिस ऑफिसर है जो इन्वेस्टिगेशन कर रहा है उसको वो सारी चीजें हैंड ओवर कर देंगे। अब एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के तो कोई काम के नहीं है ना ये सारे डॉक्यूमेंट्स, उनका काम थोड़ी ना है कि वो डिसाइड करेंगे अपराध है। तो उनको जो भी डॉक्यूमेंट्स प्राप्त हुए जो पुलिस वालों ने उनको दिए थे जब उनकी जरूरत थी, उन सारे डॉक्यूमेंट्स को वो फॉरवर्ड कर देंगे या तो ऐसे मजिस्ट्रेट के पास, जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास जो उस केस को देख रहा होगा, या फिर जो पुलिस वाले जो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं उनको वो वापस कर देंगे। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा बच्चे यहाँ पर? हमने ये पढ़ा कि एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट एक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट की एब्सेंस में उस काम को कर सकती है और काफी बखूबी कर सकती है, अच्छे से कर सकती है। बस उस सेवन दिन वाला पीरियड को याद रखना, और अगर जुडिशियल मजिस्ट्रेट आता है कल को पिक्चर में तो वो सात दिन काउंट होंगे, बस इतनी सी बात याद रखना। क्लियर है बच्चे? इतनी बात समझ में आ रही है? यस बोल देंगे फटाफट से। क्लियर है? बोलो भाई।
Yes sir. Yes sir.
अच्छा, अब देखो छोटे छोटे सबसेक्शंस बचे हैं, चार सबसेक्शन बचे हैं, बहुत छोटे छोटे हैं, फटाफट से इनको कर लेते हैं। सबसेक्शन थ्री, कोई भी मजिस्ट्रेट जो ऑथराइज कर रहा है इस सेक्शन के अंदर डिटेंशन किसी व्यक्ति की पुलिस कस्टडी में, वो अपने हमेशा रीजन देगा। मतलब जब भी किसी व्यक्ति को पुलिस कस्टडी में भेजा जाएगा, ये वाली बात, तो मजिस्ट्रेट की ये जिम्मेदारी है कि वो अपने रीजंस को रिकॉर्ड करेगा। कभी भी बेवजह किसी को पुलिस कस्टडी में नहीं भेजा जाएगा। आप देख रहे हो पुलिस कस्टडी को बहुत सीरियसली ले रहा है हमारा सीआरपीसी, मैक्सिमम लिमिट लगा रहा है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास को पावर ही नहीं दे रहा है, इन पर्सन में आने के लिए मजबूर कर रहा है, और अब क्या कह रहा है कि वजह भी होनी चाहिए, अगर कोई वजह नहीं है तो उसको जुडिशियल कस्टडी में भेजो। पुलिस कस्टडी में भेजने के लिए there has to be credible reason, जिनको रिकॉर्ड भी करना पड़ेगा कि कल को अगर ऑब्जेक्शन उठा तो आप बता सको कि क्यों भेजा था। तो ये रिकॉर्ड रीजंस की बात कहां हो गई? सबसेक्शन थ्री में। बस इतना सा लिखना, रिकॉर्ड रीजंस, पर कब? पुलिस कस्टडी में। सबसेक्शन फोर, अगर कोई भी मजिस्ट्रेट चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के अलावा ऑर्डर कर रहा है तो उसकी ये जिम्मेदारी है कि वो एक कॉपी अपने ऑर्डर की फॉरवर्ड करेगा अपनी वजहों के साथ चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को, सीजेएम साहब को अपने ऑर्डर की कॉपी फॉरवर्ड करेगा। मतलब अगर कोई भी magistrate, magistrate of first class, अब देखो, अब हायरार्की आपको पता है ना, सीजीएम साहब होते हैं, मजिस्ट्रेट फर्स्ट होते हैं, मजिस्ट्रेट सेकंड होते हैं। मजिस्ट्रेट सेकंड का तो हमने पढ़ ही लिया कि वो तो कर ही नहीं सकते पुलिस कस्टडी। अगर सीजीएम साहब कर रहे हैं तो तो बढ़िया है, कोई परेशानी नहीं है, उनको कुछ नहीं करना। पर अगर magistrate of first class police custody में भेज रहा है किसी को, तो उसकी ज़िम्मेदारी है कि अपने एक ऑर्डर की कॉपी वो अपने सीजीएम साहब को भी भेजेगा। देख रहे हो, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया कि अगर वो ऑर्डर मेट्रोपॉलिटन, अगर वो order magistrate of first class के द्वारा है तो उसको सीजीएम को अपने सीनियर को एक कॉपी उसकी भेजनी ही भेजनी है। ठीक है, तो हमने दो चीजें पढ़ ली अंडर सबसेक्शन थ्री और सबसेक्शन फोर। ठीक है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों ही बातें इंपॉर्टेंट है। सबसेक्शन थ्री के अंदर रीजन देना जरूरी है, सबसेक्शन फोर के अंदर ऑर्डर की कॉपी भेजना जरूरी है, किसको, सीजीएम। अब आ जाओ सबसेक्शन फाइव के अंदर। अगर कोई भी केस है जिसको ट्राई किया जा सकता है मजिस्ट्रेट के द्वारा सम्मन केस की तरह, मतलब कोई भी अगर सम्मन केस है और सम्मन के केस के अंदर अगर जो इन्वेस्टिगेशन है वो पूरी नहीं हो पाती, ध्यान से देखना बच्चे, पूरी नहीं हो पाती है छह महीने के अंदर, और ये छह महीने कब से काउंट होंगे? उस दिन से जब एक्यूज्ड पर्सन को अरेस्ट किया गया था। तो ऐसी स्थिति में जो मजिस्ट्रेट है वो ऑर्डर जारी करेगा कि उस अपराध के अंदर फर्दर इन्वेस्टिगेशन को बिल्कुल रोक दिया जाए। ये शायद आपको पता नहीं होगी बात। अगर किसी सम्मन केस के अंदर पुलिस इन्वेस्टिगेशन को पूरा नहीं कर पाती है छह महीने के अंदर, तो मजिस्ट्रेट बाध्य है कि उस सम्मन, सम्मन केस के अंदर फर्दर इन्वेस्टिगेशन को रोक दे, जब तक कि वो जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है मजिस्ट्रेट को सेटिस्फाई ना कर दे कि किसी स्पेशल रीजन की वजह से, आम रीजन नहीं, कोई स्पेशल रीजन की वजह से, विशेष कारणों की वजह से इन्वेस्टिगेशन को कंटिन्यू रखना चाहिए, तभी जस्टिस सर्व हो पाएगा। मतलब भले ही सम्मन केस है, भले ही छह महीने की अवधि पूरी हो गई है, पर अगर वो जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है वो बता पा रहा है कि क्या वजह रही, क्यों इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं हो पाई छह महीने के अंदर, और उसे क्यों लगता है कि इन्वेस्टिगेशन को कंटिन्यू रखना जरूरी है तभी जस्टिस सब सर्व हो पाएगा, तो वहाँ पर अगर मजिस्ट्रेट चाहे तो ऐसा ऑर्डर जारी नहीं करेगा, मतलब फर्दर इन्वेस्टिगेशन को रोकेगा नहीं। तो क्या याद रखोगे कि अगर कोई सम्मन केस है और छह महीने के अंदर, कितने दिन के अंदर, छह महीने के अंदर इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं होती है, तो मजिस्ट्रेट इन्वेस्टिगेशन को रोक देता है जब तक कि इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर उसको सेटिस्फाई ना कर ले, जब तक उसको सेटिस्फाई ना कर ले। और इतना ही नहीं है, सबसेक्शन सिक्स सबसेक्शन फाइव से जुड़ा हुआ है, आखिरी है कि ये जो ऑर्डर जारी किया जाता है ना स्टॉप करने का फर्दर इन्वेस्टिगेशन मजिस्ट्रेट साहब के द्वारा, क्योंकि छह महीने के अंदर इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं हो पाई सम्मन केस में, ऐसी स्थिति में जो सेशन जज है, सेशन जज कौन? सीनियर साहब, magistrate, magistrate first class, CJM साहब उनसे भी ऊपर सेशन जज अगर चाहें तो, अगर वो सेटिस्फाइड है, अगर उनके पास रिक्वेस्ट आती है, अगर उनके पास एप्लीकेशन फाइल की जाती है, अगर उनको खुद से लगता है कि ऐसे किसी केस में जिसमें मजिस्ट्रेट ने फर्दर इन्वेस्टिगेशन रोक दी है उसमें फर्दर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, तो मजिस्ट्रेट साहब का जो ऑर्डर है उसको वो हटा सकते हैं। कौन हटा देंगे? सेशन जज साहब। और पुलिस वालों को बोलेंगे कि फर्दर इन्वेस्टिगेशन करी जाए इस केस के अंदर। ठीक है, तो मैं आपको सबसेक्शन फाइव और सबसेक्शन सिक्स एक साथ बता देता हूं। देखो सबसेक्शन फाइव के अंदर बहुत क्लियर डायरेक्शन है कि अगर कोई भी सम्मन केस है, सम्मन केस के अंदर इन्वेस्टिगेशन छह महीने के अंदर पूरी नहीं होती है, तो जो मजिस्ट्रेट साहब है वो बाध्य हैं कि वो फर्दर इन्वेस्टिगेशन को रोक देंगे। अगर वो जो पुलिस वाला है उनको सेटिस्फाई नहीं कर पाता है कि छह महीने के अंदर किस स्पेशल रीजन की वजह से इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं हो पाई और इन्वेस्टिगेशन को कंटिन्यू करना क्यों जरूरी है, तभी इंटरेस्ट जस्टिस जो है सर्व हो पाएगा। तो पहला ऑप्शन तो उस मजिस्ट्रेट के पास खुद है कि वो इन्वेस्टिगेशन को ना रोके, इन्वेस्टिगेशन को कंटिन्यू करता रहे। पर मानिए वो सेटिस्फाई नहीं हुआ आईओ की बातों से और मजिस्ट्रेट साहब ने इन्वेस्टिगेशन रोक दी क्योंकि छह महीने पूरे हो गए। अब भी ऑप्शन है पुलिस वालों के पास, वो सेशन जज साहब के पास जा सकते हैं, उनके पास रिक्वेस्ट कर सकते हैं, और अगर वो सेशन जज साहब को सेटिस्फाई कर पाए कि ये एक ऐसी सिचुएशन है कि भले ही छह महीने पूरे हो गए हैं फिर भी इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन का होना जरूरी है, तो सेशन जज साहब हटा देंगे मजिस्ट्रेट साहब के ऑर्डर को और फर्दर इन्वेस्टिगेशन की परमिशन देंगे। क्लियर है बच्चे? हम सभी को समझ में आ गया सबसेक्शन फाइव और सिक्स?
Yes sir.
किसी का कोई भी क्वेश्चन है सेक्शन 167 से, कुछ भी पूछना है? Are we all clear on this? ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है।
सर बहुत हैवी हो गया।
सर सर अगर अगर कोई वो है अक्यूज है जो जिसने मतलब एंटिसिपेटरी बेल रिजेक्ट हो गई थी उसकी और फिर वो भाग गया।
हैवी हाँ हाँ बच्चे। हम्म,
अ, और वो छह महीने तक भागा रहा। तो सर फिर फिर उसकी इन्वेस्टिगेशन बंद हो जाएगी तो वो तो बच गया।
ठीक है। नहीं नहीं नहीं। किसी व्यक्ति का भागना और किसी व्यक्ति की इन्वेस्टिगेशन होना, पहले तो ये दोनों जुड़ी हुई चीजें हैं, पर कॉन्सेप्चुअली दोनों चीजें अलग है। इन्वेस्टिगेशन पुलिस करती है और नो डाउट वो जो व्यक्ति है, जो अपराधी है, वो इंपॉर्टेंट पार्ट होगा उस इन्वेस्टिगेशन का, क्योंकि इससे कई सारी इंफॉर्मेशन निकाली जा सकती है, पर पूरी तरीके से कोई भी इन्वेस्टिगेशन किसी व्यक्ति पे डिपेंड नहीं करती। परिस्थितियाँ हैं, विटनेसेस हैं, सिचुएशंस हैं, सबके बारे में जज करना पड़ता है। पर मानो जैसी ऐसी सिचुएशन आ गई और मैं आई हूँ फॉर एग्जाम्पल, और वो व्यक्ति भाग गया और मुझे लग रहा है कि उस व्यक्ति का मौजूद होना बहुत जरूरी था, वो बिना उसकी स्टेटमेंट के नहीं हो सकता था यार इन्वेस्टिगेशन पूरा, तो इसको as a special reason count किया जा सकता है। और इसमें अगर मेरी कोई गलती नहीं है, वो भाग गया, तो हो सकता है मजिस्ट्रेट साहब सेटिस्फाई हो जाए, नहीं तो सेशन जज साहब हो जाएँगे। ठीक है,
ओके सर।
चलो फिर बच्चे हम लोग नौ बजे मिलेंगे और डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। कोई भी क्लास को मिस मत करना, टाइम पे आ जाना नौ बजे, ठीक है। चलो बाय बाय जी बच्चे।
सर सर ये जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट होते हैं सर इनका ये क्या ऑफिस होल्ड करते हैं या फिर इनकी कोर्ट होती है सर?
हाँ हम्म, नहीं नहीं, कोर्ट वोर्ट नहीं होती। देखो क्या होता है, बंदा वही होता है, बंदा इंसान होता है, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब होते हैं, डीएम होते हैं, एसडीएम होते हैं, एडीएम होते हैं, बाकी के नीचे बहुत लंबी लाइन है। ये सारे लोग हैं, इनका काम देखो एग्जीक्यूटिव लिखा है ना, इनका का, काम क्या होता है, एग्जीक्यूटिव विंग को बिलोंग करते हैं, मतलब लॉ का इंप्लीमेंटेशन इनका काम होता है। जुडिशियरी का काम क्या होता था, लॉ को इंटरप्रेट करना। पर अगर कभी ऐसी स्थिति आ जाए जैसे हमने पढ़ी, तो हम उनकी हेल्प ले सकते हैं। तो जब उनकी हेल्प लेते हैं तो वो एज जुडिशियल मजिस्ट्रेट एक्ट करते हैं, होते वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हैं, पर वो टेम्परेरीली उनको जुडिशियल मजिस्ट्रेट की पावर दे दी जाती है जिससे वो उस चीज को कर सके। तो अगर पुलिस वाले के पास, पुलिस वाले को लग रहा है कि कोई भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट अवेलेबल नहीं है आसपास, तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के ऑफिस जा सकते हैं और उस प्रतिक्रिया को कर सकते हैं। इसको आप बहुत रियल लाइफ में देख सकते हो, रोज होता है ये सब।